क्या आप जानते हैं कि जिस प्रकार भगवान स्री कृष्ण ने अपने विश्व सरूप के दर्शन अर्जन को कराये थे उसी प्रकार एक बार भगवान महादेव शिव ने अपने दिव्वे विराट विश्व सरूप का दर्शन भगवान स्री राम को कराये था क्या भगवान सिव का ये विश्व सरूप भगवान स्रे कृष्म के दिव्य चतुर भुज्य विराट विश्व सरूप से भी सक्तिसाली है आप देख रहे हैं दि गोल्डन एज और सनातन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो को लाइक भी और बेल आइकन को जरूर आउन करें ताकि इस चैनल पर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके दोस्तो भगवान शिव के बारे में कौन नहीं जानता ये त्रीदेवों में से एक माने जाते हैं और इन्हें संगारक के देवता के रूप में भी जान जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि जिस प्रकार नारायन अवतारी यानी भगवान स्री कृष्ण ने अपने विस्व अरजुन को रन भूमी में करवाये थे उसी प्रकार एक बार भगवान शिव ने अपना विस्व सरूप भगवान स्री राम को दिखाया था और इसका प्रमाण हमें पुराणों में मिलता है शिव गीता जो पद्म पुराण का ही एक भाग है उसके अध्याय साथ में इस बा रूप के बारे में और आपको उनके उस दिव्वे विराट विस्व रूप के दर्शन भी करवाते हैं भगवान शिव ने भगवान स्री राम को रामगीरी परवत के डंडक वन में गोदावरी नदी के टट पर इश्वर गीता जिसे शिव गीता भी कहा जाता है इसका ग्य भगवान शिव स्रीराम को सभी दिव्व mane ज्यान का सार्प्धान करते हैं जिस समय भगवान स्री राम माता सीता के बिच्वों में अलग होने के कारण दुखी और भ्रमित थे शिव गीता के सातवे अध्यां के अनुसार भगवान शिव पहले अपने बारे में सब कुश उ ये है कौस्तुक मणी के समान जिनका सरीर है और त्रीनेत्र तथा मस्तक पर चंद्रमा है जिनके सर से गंगा भैती है ऐसे आप पुरुस आगरती रूप धरन किये हुए हो और माता पारवती सहित आप आधी गड़ों के साथ यहीं बिहार करते हैं तो फिर आपने पांच महा भूत आधी इस चराचर जगत को कैसे उत्पन किया है गिर्जा पती यदि आपकी मुझपर कृपा है तो आप बताईए कि आपने ये सब कैसे किया और असल में आप है कौन आपका वास्तविक स्वरूप क्या है भगवान शिव बोले एक सुक्ष्म वट के बीज में जिस प पंच भूतों का जनम पालन और नाश होता है अथवा जैसे प्रति दिन सूरे से प्रकास उत्पन होता है और संध्या समय विलीन हो जाता है उसी प्रकार मुझसे जगत उत्पन होकर विलीन हो जाता है और मुझसे ही स्थिर रहता है ऐसे में स्री राम जी बोले प्रभु ज इस प्रकार दिशाओं के भ्रह्म वाले व्यक्ति को उत्तर आदि दिशाओं का भ्रह्म हो जाता है। मेरे अनुगरह के बिना चर्म सक्षों से भी नहीं दिख सकते। इसके उपरांत भगवान शिव ने उन्हें दिव्य नेत्र दिये और पाताल के समान उनका विस्तरित मुख स्री राम चंद्र जी को दिखाया। चंद्याचल आदी परवत, समुंद्र चंद्र सूर्य आदी ये सब ग्रहे, पंच महाभूत और सभी देवता, 14 लोकों और ब्रम्भांड को देखकर स्री राम जी बारंबार उन्हें प्रणाम करने लगे। तत्व ज्यान मिल जाने पर स्री राम उपनशिदों के व्यदिक मंत्रों और अर्थ रूप वाने से सिव जी की स्तुति करने लगे। स्री राम बोले आपकी माया से कल्पित हुआ ये विश्व आपके ही स्वरूप में प्रतीत होता है। अगर ये ब्रह्मान विलुक्त भी हो जाए तब भी प्रभु आपको कोई हानी नहीं होती। तब प्रभु स्री राम अपने विश्मय कार स्तुति को समाप्त करते हैं और भगवान सिव से कहते हैं कि हे देवादी देव महादेव आपके अनुग्रह से आप में एकत्र सब जगत को देकर मुझे त्रिपती हुई। उन्होंने सिव जिसे अनुरूत किया कि वह अब अपने सोम में व्यक्तिगत रूप में वापस आएं और ऐसा कहकर अत्यंद प्रसंता से अपनी आखे बंद कर ली। जब उन्होंने पुनह अपनी आखे खोली तब अपने सामने व्यागरे चरम के वस्त धारण त्रिशूल ठारी भगवान शिव को वापस देखा और इस طرح भगवान शिव ने अपने विश्वरूप के दर्शन जिससे सदा शिव भी कहते हैं वो भगवान सुरी राम को दर्शन दिये थे इससे पिछली वीडियो में हमने आपको भगवान स्री प्रिशन के विश्व प्रलय का मूल कारण हूं और महाकाल हूं जो जगत का संघार करने के लिए आता है तुम्हारे युद्ध में भाग लेने के बिना भी युद्ध की व्यू रचना में खड़े विरोधी पक्ष के योधा मारे जाएंगे इसलिए उठो युद्ध करो और येश अरजित करो अपने सत्रों पर विजय पाकर स्मिद राज्य का भोग करो ये सब युद्धा पहले ही मेरे द्वारा मारे जा चुके हैं हे स्ट्रेश्ट धनुधर तुम तो मेरे कारे को संपन करने का केवल निमित मात्र हो तो हमारे देवी देवताओं को आपस में बाढ़ना बंद कर दीजे हर हर महादेव जै स्री राम